बिहार चुनाव लड़ने का मकसद ही एनडीए को गिराना है, Prakash Ambedkar. वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रमुख Prakash Ambedkar ने बिहार चुनाव में एनडीए गठबंधन को हराने के मकसद से ताल ठोकी है। लोकसभा चुनाव 2019 में उनकी पार्टी वंचित बहुजन आघाड़ी ने असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम से गठबंधन किया था। हालांकि वे मात्र एक ही सीट जीतने में सफल रहे, लेकिन महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव आते आते इनका गठबंधन भी टूट गया। बिहार चुनाव से पहले अंबेडकर ने कहा है कि देश में एक नई राजनीति हम लाना चाहते हैं। इसकी शुरुआत हमने महाराष्ट्र लोकसभा में एआईएमआईएम के साथ की, इसमें बड़ी सफलता भी मिली और उम्मीद थी कि हम इसे आगे ले जाएंगे। जो महाराष्ट्र में नहीं हुआ वो बिहार में हो सकता है। बिहार चुनाव लड़ने का मकसद ही एनडीए को गिराना है। वीबीए प्रमुख के मुताबिक बिहार में मुस्लिम, अम्बेडकरवादी, आदिवासी मिलकर 40% है। इनकी जनसंख्या मिलाकर किसी भी सरकार को गिरा सकती है। ये सरकार नागरिकता, आरक्षण इन सब के खिलाफ है। मौलवी, मौलाना, पढ़े लिखे मुसलमान से अनुरोध है, इस बारे में सोचिए। हम सब मिलकर विधानसभा चुनाव में इस सरकार को गिरा सकते हैं।
बिहार के इलेक्शन लड़ने का मकसद यही है कि एनडीए को हराना है। 16-17% मुसलमान हैं, 18-19% अम्बेडकरवादी है, शेड्यूल कास्ट है। दोनों की संख्या मिलाई जाए तो 40% होता है। 40% से किसी भी सरकार को गिराया जा सकता है। एनआरसी का मुद्दा लो, सिटीजनशिप का मुद्दा लो, आरक्षण का मुद्दा लो, ये सरकार सबके खिलाफ है। और इसलिए मौलवी है, मौलाना है, पढ़े लिखे मुसलमान है, आप इस बात पर सोचिए कि विधानसभा के चुनाव के अंदर अगर अम्बेडकरवादी, आदिवासी, शेड्यूल कास्ट, मुस्लिम अगर इकट्ठा जाता है तो हम एनडीए के सरकार को हरा सकते हैं और इसलिए इकट्ठा जाना जरूरी है। मुस्लिम समाज इस पर सोचेगा, ये मैं उम्मीद करता हूं।